तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी एस सिक्स सेमेस्टर के, यानी कि बी एस छठे सेमेस्टर के Political Science यानी rajniti shastra के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। तो rajniti shastra की परीक्षा जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में लगी है, प्रथम प्रश्न पत्र के यानी फर्स्ट पेपर की, और वो बी एस सिक्स सेमेस्टर के हैं, तो उनको वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए, काफ़ी हेल्प मिलेगी। इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और उसके उत्तर हैं। और जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ रिटन बेस पे होने वाली हैं यानी कि लिखित, उन सभी के लिए ये महत्वपूर्ण वीडियो है। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि वर्ण एवं जाति व्यवस्था पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के विचार बताइए। तो जाति एवं वर्ण को लेकर इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है बी आर अंबेडकर जी ने, यानी कि भीमराव अंबेडकर जी ने। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं थोड़ी परिभाषा। उत्तर लिखना है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर वर्ण एवं जात प्रथा के विरोधी थे। वो कोई न जात को मानते थे न किसी वर्ण को मानते थे, वो विरोधी थे। दलितों के उत्थान के लिए उन्होंने कई कार्य किए हैं। जाति पात और ऊंच नीच की खाई को समाप्त करने के लिए उन्होंने अंतरजातीय विवाह का समर्थन किया। उनका कहना था कि सभी जातियों के लोग सभी जातियों में अपना विवाह करें, इससे समाज में भेदभाव को समाप्त किया जा सकता है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अपना विवाह दूसरी जात की लड़की से किया था। ठीक है, तो उनका मानना ये था कि जो ऊंच नीच जाति पात छुआछूत है ये वो नहीं मानते थे। वो कहते थे हम आदमी हैं, आप आदमी हैं, यानी कि समाज में रहने वाले जो भी आदमी हैं वो सब इंसान जाति है उनकी। ठीक है, वो उनकी कोई ये नहीं कि आप ब्राह्मण के हैं तो आप ब्राह्मण में शादी करें, इंसान ही तो हैं, आप किसी भी जाति में अपनी शादी कर सकते हैं। वो भेदभाव जाति ऊंच नीच को नहीं मानते थे। ठीक है, इसीलिए उन्होंने इस पे काफ़ी ज़्यादा कार्य भी किया है कि दलितों को बढ़ाने के लिए, और उन्होंने खुद से दूसरा मतलब कि दूसरी जात में विवाह किया ताकि लोगों को एक एग्जाम्पल दे सकें। ठीक है, तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे इनके बारे में, इनके क्या विचार रहे हैं वर्ण और जात को लेकर। अगला प्रश्न है कि बी आर अंबेडकर के राजनीतिक विचार क्या रहे हैं, तो चलिए जानते हैं। तो अंबेडकर को यानी कि बी आर अंबेडकर जी को एक आवश्यक राजनीतिक संगठन मानते थे, मतलब अंबेडकर राज्य को एक आवश्यक राजनीतिक संगठन मानते थे, परंतु समाज से सर्वोच्च नहीं मानते हैं। राज्य के अस्तित्व का आधार लोगों में सत्ता के पालन की भावना है। अंबेडकर के राजनीति, ए, राजनीतिक विचार के कुछ प्रमुख बिंदु हैं। पहला है कि संसदीय लोकतंत्र की प्रशंसक, दूसरा है धर्म राजनीति से अलग है, नागरिकों को धार्मिक स्वतंत्रता है, मजबूत केंद्र का होना जरूरी है, जाति प्रथा के विरोधी थे, अस्पृश्यता विरोधी थे, वर्ण व्यवस्था की आलोचना। तो ये कुछ प्रमुख, अ, बेरा, बी आर अंबेडकर जी के राजनीतिक विचार थे जिनके बारे में आप परिचय लिखेंगे। उनका मानना यही था कि राज्य एक आवश्यक राजनीतिक संगठन है, ठीक है, परंतु समाज से सर्वोच्च नहीं है। ये बात बी आर अंबेडकर कहते थे।
और इनके कुछ विचार प्रमुख बिंदुओं के द्वारा यहाँ पर प्रस्तुत किए गए हैं, जिनको ध्यान रखना है। अगला है कि महात्मा ज्योतिबा फूले के सामाजिक विचार क्या रहे हैं, इसके बारे में जानते हैं। तो ज्योतिबा फूले आधुनिक भारत के प्रसिद्ध समाज सुधारक थे। वे शूद्र जात के थे, अतः उन्हें हिंदू वर्ण व्यवस्था की बुराइयाँ तथा सामाजिक अन्याय का प्रत्यक्ष अनुभव था। अन्याय के विरुद्ध निम्न जातियों को उन्होंने संगठित किया। उनका विचार था कि समस्त स्त्री पुरुष जन्म से स्वतंत्र एवं समान हैं। जब ईश्वर ने उन्हें स्वतंत्र एवं समान बनाया है, तब किसी व्यक्ति को दूसरे के दमन का अधिकार नहीं रहा, रह जाता। उन्हें उन्हें कानून के समक्ष समानता मिलने के साथ प्रशासनिक सेवा में भी समान अवसर मिलना चाहिए। फूले के अनुसार भारत में निम्न जातियों की स्थिति में थोड़ा बहुत सुधार हुआ था, वह ब्रिटिश शासन की देन है, परंतु यह पर्याप्त नहीं था। इसके लिए जनसाधारण की शिक्षा का विस्तार जरूरी था। ब्रिटिश शासन पर उन्होंने आरोप लगाया कि उसके द्वारा जनसाधारण की शिक्षा की अनदेखी की गई। बी आर अंबेडकर ने ज्योतिबा फूले के विचारों से प्रभावित होकर अस्पृश्य जातियों के उत्थान के लिए कार्य किया। यानी कि जो मत, जो विचार आ, समाज को लेकर, इंसान को लेकर, महिलाओं और पुरुष को लेकर, ऊंच नीच को लेकर जो विचार बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर के थे, सेम वही विचार महात्मा ज्योतिबा फूले के थे, क्योंकि ये जो थे ये दोनों निम्न ही जात के व्यक्ति थे और ये बहुत बड़े समाज सुधारक थे। इनका काफ़ी ज़्यादा योगदान रहा समाज के क्षेत्र में। इनका मानना है कि जब भगवान ने हमें एक जैसा बनाया है, एक मतलब एक जैसा का मतलब मनुष्य बनाया है या स्त्री बनाया, पुरुष बनाया, तो हम एक जैसे हैं, तो इसमें जाति का रोल कहाँ पे आता है या फिर अन्य छुआछूत का कहाँ पे रोल आता है। तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इसके विषय में कार्य भी किया है। और आज के ज़माने में कलयुग में आप लोग देख ही भी रहे हैं कि लोग इंटर कास्ट में भी शादी कर लेते हैं, भगा के शादी कर लेते हैं, और चाहे जिस भी जात का हो, ठीक है। तो ये जो है एक उदाहरण के रूप में निकल के आते हैं। हालांकि जो वीआईपी कटघरी के लोग होते हैं वो किसी धर्म और ना किसी जाति पात को मानते हैं। जैसे आपने किसी सेलिब्रिटी को देखा होगा, कोई भी एक्टर को देखा होगा, या फिर आपने देखा होगा कि कोई पॉलिटिकल का नेता है, तो वो सेम जात में अगर कोई नहीं मिलता है तो वो नेक्स्ट अगली जात में भी शादी विवाह कर देते हैं। अगला कि अंबेडकर का धर्म संबंधी विचार, यानी कि धर्म को लेकर बी आर अंबेडकर जी ने क्या कहा है। तो प्रारंभ में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किसी धर्म की आलोचना नहीं की है, मतलब किसी भी धर्म का सपोर्ट किया नहीं है, न ही किसी भी धर्म का बहिष्कार किया है, ठीक है। वही बताया गया है कि प्रारंभ में बी आर अंबेडकर ने किसी धर्म की आलोचना नहीं की, लेकिन जब उन्होंने देखा कि दलितों के साथ दलितों के साथ अन्याय हो रहा है, उच्च जातियाँ खान पान रहन सहन में भेदभाव कर रही हैं, तो उन्होंने हिंदू धर्म से नाता तोड़ने का निश्चय किया।
जो धर्म सभी को पानी देने को तैयार नहीं, वह धर्म नहीं सजा है। हिंदू धर्म में दलितों को धार्मिक स्थानों पर जाने से रोका जा रहा था, जो अंबेडकर इससे काफ़ी दुखी थे। मतलब कि छोटी जातियों के लोग को लोग पानी उनके हाथ का नहीं पीते थे और उनको मंदिर है और भी ए, जो जहाँ पर वीआईपी मतलब कि ऊँचे जात के लोग जा सकते थे, वहाँ पर नीचे जात के लोगों को जाने से मत मना किया जाता था। ठीक है, हिंदू धर्म में दलितों को धार्मिक स्थानों पर जाने से रोका जा रहा था। मतलब कि जो भी धर्म स्थान मंदिर है या फिर कोई अन्य जगह है, वहाँ पर रोका जाता था। किसको? जो दलित वर्ग के लोग थे, हिंदू ही थे, उनको बात से काफ़ी दुखी थे बी आर अंबेडकर जी। तो इसी प्रकार लिखेंगे इनके बारे में, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि महात्मा गांधी जी की राज्य संबंधी धारणा के बारे में लिखिए। तो लिखेंगे उत्तर कि महात्मा गांधी जी राज्य के विरोधी थे। मार्क्सवादियों तथा अराजकतावादियों के समान वे एक राज्य विहीन समाज की स्थापना करना चाहते थे। दार्शनिक आधार पर राज्य का विरोध करते हुए गांधी जी ने कहा कि राज्य व्यक्ति के नैतिक विकास का मार्ग प्रशस्त नहीं करता। व्यक्ति का नैतिक विकास उसकी आंतरिक इच्छाओं और कामनाओं पर निर्भर है। राज्य हिंसा पर आधारित होता है। गांधी जी राज्य की सत्ता में वृद्धि के विरोधी थे। राज्य का विरोध गांधी जी इसलिए करते थे क्योंकि वो हिंसात्मक थे। तो इस प्रकार लिखेंगे इन इसके बारे में गांधी जी की क्या आ रहा है राज्य के बारे में। तिलक की स्वदेशी धारणा, हालाँकि क्वेश्चन बहुत कम उम्मीद है आने की, तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला कि मानवतावाद पर नेहरू यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू का दर्शन दीजिए, तो पढ़ लीजिएगा, तैयार कर लीजिएगा, महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। ये क्वेश्चन मानवतावाद या फिर क्वेश्चन आ सकता है आपकी परीक्षा में, नेहरू का पंचशील सिद्धांत, इनमें से क्वेश्चन फंस जाएगा। ठीक है, तो पंचशील सिद्धांत देख लेते हैं। तो नेहरू जी के पंचशील सिद्धांत, नेहरू जी ने चीन के साथ 1955 में किए गए समझौते में निम्नलिखित पाँच बातें कही थी। पहला है कि प्रत्येक राज्य दूसरे की संप्रभुता एवं एकता का आदर करेगा। दूसरा, एक दूसरे पर आक्रमण ना करना। अगला था दूसरे राज्य के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करना। अगला का था समानता एवं पारस्परिक सहयोग। और पांचवा था शांतिपूर्ण सह अस्तित्व। ये कुछ प्रमुख पंचशील सिद्धांत है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के, तो ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि भारत की खोज डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसकी रचना है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारत की खोज डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक लिखी है, तो ये पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि राजा राम मोहन राय द्वारा प्रकाशित पत्र, तो राजा राम मोहन राय द्वारा प्रकाशित पत्र निम्नवत हैं। पहला है बांग्ला भाषा में संवाद कौमुदी और दूसरा है फारसी भाषा में मिरात उल अखबार और तीसरा अंग्रेजी में, ठीक है, ब्राह्मणिकल मैगजीन। तो ये कुछ प्रमुख राजा राम मोहन राय के प्रकाशित पत्र हैं जिनको ध्यान रखेंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी साबित हो सकता है। अगला भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि फंसेगा, पूरी उम्मीद है कि रविन्द्रनाथ टैगोर के राजनीतिक विचारों के बारे में बताइए। तो आप लोग तैयार कर लीजिएगा, हालाँकि गारंटी नहीं कि आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन कुछ उम्मीद है कि आ सकता है। आपकी इच्छा तो तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला कि महात्मा गांधी जी के आर्थिक विचार बताइए। तो महात्मा जी के आर्थिक विचार निम्नवत है। पहला था खादी कार्यक्रम, दूसरा था कुटीर उद्योग धंधे, तीसरा था उद्योग के राष्ट्रीयकरण के विरोधी, पूंजीवाद के विरोधी, विज्ञान के आविष्कारों का उचित उपयोग प्रयोग, आर्थिक स्वावलंबना। ठीक है, ये कुछ प्रमुख आर्थिक विचार थे पं महात्मा गांधी जी के, तो ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि गांधीवाद, तो गांधी जी ने कुछ सिद्धांत बताए थे, उन्हीं सिद्धांतों को पूर्ण मानते हुए उसी मार्ग पर चलना गांधीवाद है। यद्यप गांधी जी ने अपने सिद्धांत को पूर्ण मान, यद्यपि गांधी जी ने अपने सिद्धांत को पूर्ण नहीं माना था, लेकिन उनके अनुयायी गांधी जी के सभी सिद्धांतों को पूर्ण मानते हैं। देश में गांधी जी के समर्थक बहुसंख्यक हैं, इसलिए गांधीवाद आज के युग में प्रासंगिक है। तो इस पॉइंट को जरूर नोट कर लीजिएगा, ध्यान रखेंगे। तिलक के स्वराज्य संबंधी अवधारणा तो पढ़ भी सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन उम्मीद कम है आने की, तो आपकी इच्छा तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर करें। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन की ब्रह्म समाज के संस्थापक के बारे में बताइए, तो ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न ये भी है एग्जाम के लिए। तो लिखेंगे सन उन्नीस सॉरी सन अट्ठारह सौ क्या है, सन अट्ठारह सौ अट्ठाईस में राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। इसको सामाजिक सुधार की दशा में महत्वपूर्ण कार्य माना जाता है। उन्होंने इसके द्वारा आधुनिकता, उदारवाद एवं विवेकवाद की नवीन धारा भारत में प्रभावित की है। ठीक है, तो ब्रह्म समाज के संस्थापक के बारे में इसी प्रकार परिचय लिखेंगे अगर प्रश्न आता है तो। अगला कि हिंदू समाज में फैली बुराइयों को दूर करने के लिए रानाडे ने क्या सुझाव दिए हैं, तो पढ़ लीजिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ये भी है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि शिक्षा पर राजा राम मोहन राय के क्या विचार हैं। ठीक है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। उत्तर लिखेंगे कि राजा राम मोहन राय पाश्चात्य शिक्षा के समर्थक थे। उनका कहना था कि भारत की शिक्षा व्यवस्था हमें केवल क्लर्क बना सकती है, अधिकारी नहीं। इसलिए अच्छा तो यही होगा कि हम भारतीयों को अंग्रेजी शिक्षा भी दी जानी चाहिए। इसलिए सन अट्ठारह सौ सोलह सत्रह में उन्होंने एक अंग्रेजी स्कूल की स्थापना की। हिंदू कॉलेज की स्थापना उन्हीं की प्रेरणा से की गई। तो इस प्रकार लिखेंगे राजा राम मोहन राय के क्या विचार रहे हैं शिक्षा को लेकर, और महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि राजा राम मोहन राय भारतीय पुनर्जागरण के अग्रदूत थे, स्पष्ट कीजिए। ठीक है, तो इसका उत्तर लिखेंगे कि राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का सिरमौर कहा जाता है। ठीक है, और मैं सिर मौर कहा जाता है। बी मजूमदार के अनुसार आधुनिक भारत में राजनीतिक चिंतन का क्रम राजा राम मोहन राय से मोहन राय से ठीक उसी तरह प्रारंभ होता है जैसे पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन का इतिहास अरस्तु से होता है। वे भारत में केवल आधुनिकता के प्रवर्तक थे, अपितु उन्होंने सृजनात्मक सुधारवाद की नींव रखते हुए अकर्मण्यता, भाग्यवाद, विघटन आदि के विरोध में प्रबल आवाज़ उठाई है। उन्हें भारत के आधुनिक राजनीतिक आंदोलन का जनक माना जाता है। श्रीमती इंदिरा गांधी के अनुसार राजा राम मोहन राय ने हमें आधुनिकता की राह दिखाई है। उनकी प्रतिभा में रचनात्मक सजीवता होने के कारण उन्होंने अतीत और समकालीन दोनों संस्कृत के सर्वोत्तम गुणों को आत्मसात किया था। ठीक है, तो इस प्रकार लिखेंगे। अगला प्रश्न है, भारतीय पुनर्जागरण के कारण बताइए। तो पहला है कि पाश्चात्य शिक्षा एवं संस्कृत, दूसरा है यातायात यातायात तथा संचार सुविधा का विकास, तीसरा है भारत का गौरवपूर्ण अतीत, चौथा है लॉर्ड लिटन, ठीक है, लिटन की साम्राज्यवादी नीति। तो इसी प्रकार इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो आपकी परीक्षा में आने की उम्मीद है। तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं, पूरी पूरी पीडीएफ हम आपको Telegram व्हाट्सएप पे डाल देंगे और Telegram व्हाट्सएप का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप लोग Telegram व्हाट्सएप से ज्वाइन हो जाइएगा। ज्वाइन होने के बाद WhatsApp Group से जैसे ज्वाइन होंगे तो वहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ग्रुप पे ज्वाइन होने के बाद एडमिन का, क्योंकि आप ग्रुप पे मैसेज नहीं सेट कर सेंड कर सकते। तो एडमिन जहाँ पर लिखा होगा नीले कलर से उस पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करते ही हमारा नंबर आपको चैटिंग के लिए शो होने लगेगा व्हाट्सएप पे। तो आप उस पर मैसेज कर दीजिएगा सर हमें भी ये सिक्स सेमेस्टर political science का फर्स्ट पेपर महासंग्राम पीडीएफ चाहिए। जैसे आप इतना सेंड करेंगे मैसेज, हम आपको ये पूरी पूरी पीडीएफ सेंड कर देंगे। इसमें महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और उसके उत्तर हैं। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी के कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी व कॉलेज के स्टूडेंट ने सीरीज क्वेश्चन बैंक नहीं खरीदी, उनके लिए एक तरीके से रामबाण ये वीडियो साबित होगी और ये रामबाण आप लोगों के लिए पीडीएफ साबित होगी। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछें। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।